Hello everyone, welcome to OOkul India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और आज इस वीडियो का, इस सेशन का पर्पस ये है कि हम लोग अपनी एनसीईआरटी की सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं। सभी सब्जेक्ट्स के लिए स्टार्ट करेंगे, बट अभी हम लोग हिस्ट्री से शुरुआत कर रहे हैं। और इस सीरीज़ में जो है वो क्लास सिक्स्थ ऑनवर्ड्स हम लोग क्लास सिक्स से शुरू कर रहे हैं और इसके बाद ऑनवर्ड्स आगे की क्लासेस में चलेंगे। और कोशिश रहेगी कि अगर आप लोगों का साथ हमें मिला तो हम पूरे क्लास ट्वेल्थ तक की जो हिस्ट्री है या बाकी सब्जेक्ट्स भी इसी तरीके से कवर करेंगे। तो अभी हमारा जो क्लास सिक्स्थ की जो हिस्ट्री की बुक है, that is our past one, इसको हम लोग कवर करेंगे। और इसमें हम लोग एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर बता दूँ, मैं आपको इसका कंटेंट अगर दिखाऊं तो ये इस बुक का कंटेंट है, है ना। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि हम लोग जो यहाँ पर एडिशन कवर करेंगे, जो इस बुक का एडिशन हम लोग कवर करेंगे, वो लेटेस्ट एडिशन नहीं होगा, नहीं होगा। उसके पीछे रीज़न है और एक बहुत इम्पॉर्टेंट और महत्वपूर्ण रीज़न है, क्योंकि आपको पता होगा कि 2021-22 के बाद से जब से कोविड हुआ था, सब लॉकडाउन वगैरह लगा था, उसके बाद जब से स्कूल्स दोबारा शुरू हुए हैं तब से एनसीईआरटीज़ की बुक्स को काफ़ी ज़्यादा रैशनलाइज किया गया है। हालांकि उन्होंने वर्ड कहा है उसको रैशनलाइज, बट उसमें क्या है कि कुछ चैप्टर्स को रिमूव कर दिया गया है या कुछ चैप्टर्स में से कुछ कंटेंट को रिमूव कर दिया गया है। तो इसलिए हम लोग लेटेस्ट एडिशंस को फॉलो नहीं करेंगे। हम लोग यहाँ पर जो अपना एडिशन इस बुक के लिए, इस कोर्स के लिए, इस सीरीज़ के लिए फॉलो करेंगे वो रहेगा 2021-22, ठीक है। 2021-22 का एडिशन हम लोग फॉलो करेंगे। और मैंने ऐसा क्यों करेंगे उसके पीछे रीज़न भी आपको बताया, क्योंकि जो बाद के एडिशंस रहे हैं इसके बाद के, चाहे वो 22-23 हो, 23-24 हो, इनमें बेसिकली कंटेंट को रैशनलाइज किया गया है, है ना। या तो चैप्टर्स कुछ कम कर दिए गए। अगर आप आज के दिन की जो प्रेजेंट डे क्लास सिक्स की एनसीईआरटी अगर आप उठा के देखेंगे तो जैसे कि यहाँ पर आपको टोटल 11 चैप्टर्स दिखाई दे रहे हैं, वहाँ पर 10 ही चैप्टर हैं, ठीक है, सिर्फ 10 चैप्टर्स हैं। एक चैप्टर जो है वो पूरा का पूरा रिमूव कर दिया गया है और साथ ही साथ कुछ बाकी चैप्टर्स में भी कंटेंट को कुछ काट छांट की गई है, कुछ कंटेंट को कम किया गया है। अब हमारा पर्पस यहाँ पर, हम क्लास सिक्स्थ के बच्चे को तो पढ़ा नहीं रहे, क्योंकि क्लास सिक्स का बच्चा तो एज सच ऑनलाइन पढ़ेगा नहीं, मुझे एक्सपेक्ट नहीं है। तो हम लोग यहाँ पर ये एनसीईआरटी सीरीज़ किसके लिए बना रहे हैं? हम एनसीईआरटी सीरीज़ बना रहे हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं, चाहे वो यूपीएससी के बच्चे हों या स्टेट पीएससी के हों या बाकी और किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हों जहाँ पर history as a subject syllabus में इंक्लूडेड है, शामिल है, तो उनको उस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता, है ना, कि कंटेंट को कम कर दिया गया, वो तो एक तरीके से उनके लिए नुकसानदायक है, क्योंकि यूपीएससी का जो सिलेबस है वो एनसीईआरटी के बेसिस पर तो नहीं चलता कि एनसीईआरटी का सिलेबस अगर कम हो गया है तो यूपीएससी का सिलेबस भी कम हो जाएगा, ऐसा तो नहीं है, या सेफ और बाकी किसी भी और एग्जाम का, ऐसा तो नहीं होता, है ना। ये तो बेसिकली इन्होंने कंटेंट को रैशनलाइज करने के नाम पे कुछ कंटेंट रिमूव कर दिया है। तो इसलिए हम लोग अपने सारे के सारे जो एनसीईआरटी एडिशंस की, मतलब जितनी भी हमारी पूरी सीरीज चलेगी उसमें हम लोग 21-22 का ही एडिशन जो है वो फॉलो करेंगे, जो रैशनलाइज नहीं होगा, जिसमें पूरा पूरा कंटेंट हमें मिलेगा और कंटेंट में कहीं पर भी कोई कमी या कोई काट छाट नहीं होगी, ठीक है। तो इस सीरीज़ में हम लोग ये 11 के 11 चैप्टर जो हैं इनको कवर करेंगे। और कुछ दिनों पहले मैंने आपसे इसी के रिगार्डिंग Telegram पर एक पोल भी करवाया था और वहाँ पर मैंने आपसे ये पूछा था कि हम एनसीईआरटी की सीरीज़ बहुत जल्द शुरू करने वाले हैं, तो वो आप कैसे चाहते हैं कि हम आपको पढ़ाएं, डायरेक्ट बुक से पढ़ाएं कि पीपीटीज़ के थ्रू पढ़ाएं। तो उसमें मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स का यही मानना था कि डायरेक्ट बुक से पढ़ाया जाए, वो ज़्यादा बेटर रहता है रादर देन पीपीटीज़। तो इसलिए फिर हमने यही फैसला किया और यही डिसीजन हमने आगे कंटिन्यू रखा है कि सारा का सारा कंटेंट जो है वो डायरेक्ट एनसीईआरटी की बुक से पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो डायरेक्टली हम लोग, जैसे आप लोगों ने अगर हमारे कुछ पुराने वीडियो सीरीज़ देखे होंगे ज्योग्राफी वगैरह के, उसमें भी हम लोगों ने डायरेक्ट बुक से ही पढ़ाया था। हालांकि वो क्लास इलेवन ट्वेल्थ की थी, उसको भी हम लोग वापस ज्योग्राफी भी क्लास सिक्स से स्टार्ट करेंगे। तो उसका यही एक बेनिफिट है कि डायरेक्ट बुक से हम लोग पढ़ेंगे। तो आप लोगों के पास अगर बुक्स हैं तो आप पढ़ सकते हैं। अगर आप लोगों ने, होता है कि ज़्यादातर लोग जब तैयारी शुरू करते हैं अपने एग्ज़ाम्स की, स्पेसिफिकली यूपीएससी की या स्टेट पीएससी की, तो वो एनसीईआरटीज़ की बुक क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ खरीद लेते हैं, है ना। तो अगर आपके पास बुक है तो आप साथ के साथ पढ़ सकते हैं, ये बेनिफिट है। और साथ ही साथ अगर आपके पास बुक्स नहीं भी हैं तो मैं चैप्टर आपको यहाँ पर पूरा क्लियरली दिखाऊंगा, पूरा टेक्स्ट आपको दिखाई देगा, आप मेरे साथ साथ उसको पढ़ भी सकते हैं। बट इस बार जो हमने पुराने वीडियो सीरीज़ बनाए थे एनसीईआरटीज़ के, उनसे थोड़ा सा एक डिफरेंस या एक सबक लेते हुए हमने ये बात सीखी और इस बात को थोड़ा सा चेंज किया है कि हम पूरा का पूरा जो इंग्लिश में दिया गया है उसको बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे। जो चीज़ें लिखी गई हैं उनको मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। और मोस्ट प्रोबेबली क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट जो है वो हमारे हिंदी बेल्ट के ही स्टूडेंट्स रहते हैं, तो इसलिए हम उस चीज़ों को हिंदी में समझने की कोशिश करेंगे। जो भी चीज़ें दी गई हैं वो पूरा का पूरा पहले इंग्लिश में पढ़ेंगे, फिर हिंदी में उसको समझाएंगे, ऐसा नहीं करेंगे, ठीक है। इंग्लिश में मैं आपको टेक्स्ट दिखाऊंगा, वो आप चाहें तो खुद से पढ़ भी सकते हैं, मेरे साथ साथ पढ़ सकते हैं जब मैं आपको दिखा रहा हूँ, या फिर आपके पास अगर बुक है तो आप उससे भी पढ़ सकते हैं। और अदरवाइज मैं चीज़ें आपको सारी डिटेल में समझाते चलूँगा, कोई भी चीज़ ऐसी नहीं होगी जो छूटेगी। और कौन सी चीज़ ऐसी है, क्योंकि अब जैसे ये तो क्लास सिक्स की बुक है, तो क्लास सिक्स की बुक में आप बहुत कम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपको डायरेक्टली कुछ ऐसी चीज़ें मिलेंगी जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बट ऐसा आपको लगता होगा शायद कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए क्लास सिक्स की बुक से क्या ही आएगा, बट ऐसा नहीं है। मैं आपको बीच बीच में हर चैप्टर में ये बताते चलूँगा कि ये पॉइंट जो है आप इस पर ज़्यादा फोकस कीजिए, इसको ज़रूर याद रखिए, इसको अपने नोट्स में नोट डाउन कीजिए, क्योंकि ये एक ऐसा लाइन है या एक ऐसा पॉइंट है जो डायरेक्टली आपके एग्जाम में एज अ स्टेटमेंट के फॉर्म में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पास्ट में भी देखा गया है कि यूपीएससी खासकर History के सब्जेक्ट में एनसीईआरटी से डायरेक्टली लाइन उठा के या डायरेक्टली कुछ पॉइंट उठा के स्टेटमेंट बना के क्वेश्चन पूछता है। ठीक है, तो इसलिए इस चीज़ का भी हम लोग ध्यान रखेंगे और मैं आपका फोकस हर समय चाहूँगा कि यहाँ पर रहे, इन वीडियो लेक्चर्स में रहे, और मैं आपको हर चैप्टर में जहाँ पर भी कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा वो आपको बताते चलूँगा। और बाकी एज सच हम लोग अब एनसीईआरटीज़ की बुक तो आपको वैसे ही पता है कि एक स्टोरी के फॉर्म में ही चलती है, है ना, थोड़ा सा मतलब एक कहानी के रूप में चलती है तो इंटरेस्ट भी बना रहता है, तो उसी तरीके से हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, और मैं कोशिश करूंगा कि History को थोड़ा सा बोरिंग माना जाता है, काफ़ी सारे लोगों को लगता है कि History एक बोरिंग सब्जेक्ट है, एक रटने की चीज़ है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि थोड़ा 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 तो खैर आपको रटना ही पड़ेगा, that is उसका कोई ऑप्शन भी नहीं है, there is no option to it, but फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि चीज़ों को जितना आसान तरीके से आपको समझा सकूं, ताकि आप वीडियोस को अगर एक बार, दो बार, तीन बार अगर देख लें तो आपको फिर चीज़ें एज सच बहुत ज़्यादा रटने की ज़रूरत ना पड़े। ठीक है, तो ये हमारा पूरा का पूरा प्लान रहेगा इस सीरीज़ के लिए, और शुरुआत हम लोग क्लास सिक्स की बुक से कर रहे हैं। और यहाँ पर आपको वैसे तो ये वीडियोस जो हैं वो यूट्यूब पर भी अवेलेबल रहेंगे, अभी शुरुआती दौर में यूट्यूब पर भी ये सारे वीडियोस आपको अवेलेबल रहेंगे। हमारा जो हिस्ट्री OOkul चैनल है यूट्यूब का, जिस पर अभी आप ये वीडियो देख रहे हैं, यहीं पर आपको ये सारे वीडियोस जो हैं वो चैप्टर वाइज एक एक करके मिलते चले जाएंगे थोड़े थोड़े दिनों के ड्यूरेशंस के बाद। लेकिन एक सुविधा हम आपके लिए और दे रहे हैं, आपको एक फुल कोर्स भी हम अपने वेबसाइट पर इन वीडियो सीरीज़ का देंगे, जहां पर आपको सारे के सारे वीडियोस जो हैं वो एड फ्री मिलेंगे। ये ध्यान रखिएगा क्योंकि यूट्यूब पर थोड़ा बहुत ऐड रहते हैं, बट यहाँ पर आपको फुल कोर्स में जो वीडियोस मिलेंगे वो सारे के सारे वीडियोस हंड्रेड परसेंट एड फ्री रहेंगे, उनमें किसी प्रकार का कोई ऐड या कोई विज्ञापन नहीं आएगा, पहली चीज़। और दूसरी चीज़ कि आपको पीडीएफ नोट्स भी दिए जाएंगे, उस कोर्स के अंतर्गत पीडीएफ नोट्स भी दिए जाएंगे। ठीक है, शॉर्ट करके जो भी चैप्टर में पूरी पूरी कहानी लिखी होंगी उसमें से उसका क्रक्स या उसको आप कह सकते हैं समरी फॉर्म में, या जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपको पीडीएफ नोट्स के रूप में दिए जाएंगे। और ये पीडीएफ नोट्स भी आपको दो तरीके से दिए जाएंगे, एक तो हर चैप्टर के हिसाब से दिए जाएंगे, है ना, तो चैप्टर वाइज भी मिलेगा ये, और साथ ही साथ आपको जब पूरी की पूरी बुक कंप्लीट हो जाएगी, जब हमारा पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, तो उसके बाद फिर कंपाइल्ड पीडीएफ्स जो हैं वो भी दी जाएंगी, ठीक है। तो कंपाइल्ड पीडीएफ आपको कोर्स पूरा होने के बाद मिलेगी और जैसे जैसे चैप्टर्स कंप्लीट होते जाएंगे वहाँ पर आपको चैप्टर वाइज इसके नोट्स भी मिलते जाएंगे। और एक चीज़ और भी है कि जैसे मैंने आपको बताया कि यूट्यूब पर भी ये वीडियोस अवेलेबल रहेंगे, लेकिन यूट्यूब पर एक तो एड्स रहेंगे और साथ ही साथ वीडियोस जो हैं वो यूट्यूब पर थोड़े थोड़े ड्यूरेशन के बाद आएंगे। मतलब एक एक वीडियो आपको तीन तीन चार चार दिन के अंदर मिलता जाएगा। बट कोर्स में ये होगा कि जैसे जैसे हमारे वीडियोस बनते जाएंगे हम उनको कोर्स में ऐड करते जाएंगे। तो कोर्स में आपको एक तरीके से अर्ली एक्सेस भी मिल रहा है और साथ ही साथ पीडीएफ नोट्स भी मिल रहे हैं, सो that कि आप उनको रिवाइज भी कर सकें साथ ही साथ, है ना। तो कोर्स आपको हमारी website ookul dot C O जो है वहाँ पर मिल जाएगा बहुत जल्द। और या फिर अगर आप ऐप का यूज़ करना चाहें तो आप गूगल प्ले स्टोर से हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर भी आपको ये कोर्स मिल जाएगा। कोर्स का प्राइस एज़ यूजुअल हम लोग काफ़ी अफोर्डेबल रखेंगे, ठीक है। एक बार पूरे के पूरे चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा तो फिर हम आपको जैसे सिर्फ अपने सब्जेक्ट्स के नोट्स प्रोवाइड करते हैं तो सिर्फ नोट्स भी दे देंगे, चैप्टर वाइज आपको कोर्स भी देंगे पूरा। और कोर्स का प्राइस कितना रहेगा, काफ़ी अफोर्डेबल रहेगा, मैं आपको ये बता सकता हूँ। और कोर्स का लिंक वगैरह क्या है उन सब चीज़ों के लिए आप हमारा जो Telegram ग्रुप है उसको ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। वहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग द कोर्स और कोर्स के अपडेट को लेकर कि कौन सा चैप्टर ऐड हो गया है, किस चैप्टर के वीडियोस ऐड हो गए हैं, किस चैप्टर के नोट्स ऐड हो गए हैं, वो सारी चीज़ें भी आपको हम वहाँ पर समय समय पर टाइम टू टाइम अपडेट करते रहेंगे। तो इसलिए आप लोग हमें जो है वो सोशल मीडिया में स्पेशली Telegram में ज़रूर ज्वाइन करें। और बाकी अगर आप लोग और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर जैसे Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter, Threads पर भी हैं तो वहाँ पर भी आप हमें ज्वाइन करें, सो that कि आपके और हमारे बीच में एक कनेक्शन बना रहेगा। और अगर आपको कोई भी जो चीज़ हम पढ़ाते हैं अगर उससे संबंधित कोई भी डाउट आता है, कोई भी इशू आता है, तो आप वीडियोस के नीचे कमेंट सेक्शन जो होता है यूट्यूब का, वहाँ पर आप हमसे कमेंट्स करके चीज़ों को डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता कि अब आपके मन में कोई यहाँ पर डाउट होगा कि हम लोग किस तरीके से इस सीरीज़ को लेकर आगे बढ़ेंगे। अगर कोई डाउट है तो आप हमसे यूट्यूब में कमेंट सेक्शन के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पर जुड़ के आप अपनी बात हम तक पहुँचा सकते हैं, या फिर Telegram ग्रुप है हमारा, उसके थ्रू आप लोग हमें ज्वाइन कीजिएगा और वहाँ से भी आप हमें अपनी बात हम तक पहुँचा सकते हैं और हम वहाँ पर भी चीज़ों को डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। तो इस सेशन को मैं यहीं पर एंड करता हूँ और बहुत जल्द आपको जो है ये वीडियो सीरीज़ इसकी शुरू हो जाएगी यूट्यूब पर, और कोर्स जो है आपको फुल कोर्स का लिंक वगैरह भी आपको Telegram पर दे दिया जाएगा जैसे ही वो कोर्स वेबसाइट पर अवेलेबल होता है तब, ठीक है। चलिए, तो फिलहाल इस सेशन में इतना ही रखते हैं और बहुत जल्द हम लोग अपने कोर्स के साथ आपसे मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.